ये बनेक्स का वर्ड है, लाटीन वर्ड, इसका मतलद है, ओके? लाटीन वर्ड एडाप्टेजन क्या कर आपके पास? हमारे प्रोड़क्सकेन में कितने एडाप्टेजन है? और? और अबार मुनीजी? और अबार स्पार्ड ना? अभी आपके भी एक अडाप्टेशन आ गया है यह जेंसिंग जो देखा है तो लोगों के दिमाग में एक ही चीज आती है कि जेंसिंग बोले तो naturally it is related to the sexual activities होगा नहीं यह आप द्यान से दुखा लोगा जो मैंने यहाँ पर एक बाड़ यूस किया cognitive function आपके brain से related वहीं से आपका सारा काम स्टार्ट होता है अगर आपका mind brain मजबूत नहीं है तो आपको भूग का इसास नहीं होगा आपकी life strong नहीं रहेगी आप चलना फिरना नहीं होगा आप वो call आगया कि आपको अभी दादर आना है आप पहुशने गोड़ी उसी तरह से आपके जो कामिली की साथ में आपके जो life है sexual life है उदर भी तो आप तो community function का importance है अगर वो खर्लम रहेगा तो वो भी हतम हो जाया तो वो सब चीज को repair करेगा ये तो ये जो pennex ginsing है ये Korean ginsing आता है तीन टाइप के ginsing है एक Indian एक Korean और एक American है उसमें सबसे बेस्ट जो है Korean और Korean हर इंसान जो है इस तरीके से हम traditional Chinese medicine ने गाइन डर्मा को बहुत ऊपर रखें न तीनसओ पैसाट चीज में और है भी हो तो ठीक उसी तरह से Korean South Korean के लोग जो है ginsing को बहुत maximum यूज करते हैं उनका कहिना है कि इस पज़े से उन लोगों की mental और physical activity बहुत strong रही है देखो South Korean लोग जो है बहुत छोटे-छोटे है and everything बहुत जल्दी लोगों ने progress किया है North Korea से अलग होने के बाद में और इसके कारण है इसके वज़े से आपकी memory, thinking skills, erectile dysfunction जो आज का सबसे बड़ा male का सबसे बड़ा ED का problem है उसके बाद athletic performance कितने medals आते हैं आपने पस Korean लोगों के पास कितने medal जाते हैं? Just imagine. Athletic performance. So, यह एक अपने आप में androgen है, testosterone को बनाता है और इसके सबसे बच्छी खांच बात है कि यह male skills, sperm counts को भी quality और quantity दोनों increase करने में help करेगा. याने के अभी हमारे लिए impolity की case को और easy करने में help किया है, Dr. Leen ने बाइंट इसको Korean जिंसिंग का आ जाता है, various health purpose के लिए यूज किया गया है, adaptogen है, सबसे बड़ी बात है, यह stressor का reliever, याने कि आपके stress को directly relieve करें जाएंगे. इसके अंदर बहुत सारे active chemicals है, जिसके अंदर genosicides और parasites है, thinking skills में बताया है और main overall death है, endurance के काम बता है. ठीक है, उसके अलावा इसमें vitamin B12 दिया गया है, और एक ठीज दिया गया है, जिसके बारे में लिखा नहीं गया है, तो again मैं वो लड़की को पुलाना चांग है, बच्ची इधर बड़ा, पर इसके अंदर 1 ची और है, जिस आपको समयचना बहुत जरूपरी है, पर भारे में जिसके बार, परोहंटिंड एमटी या उसके बार, सीडो जिंसीं या, जस्विट रहा जस्विट 100 एंजी, करेंट एक तो आपका इसके अंदर पैनेक्स जिंसीं इसका इस्पैक है 400 एंजीं उसके बाद पैनेक्स सीडो जिंसीं रूट पावडर या, 100 एंजीं अब यह वर्ड देखो गया तो इसपे सीडो वर्ड है सुडो वर्ड तो फॉस बोलते हैं यानि गलत है ऐसा बोलते हैं बढ यहां पर उल्टा है इसका काम इसका वर्ड क्या है पिटा जाइल किसकी बिटा ठैक्स अरोड पेने केंसी जो है यह आपका ब्लड सर्कुलेशन को पास्ट कर गया क्योंकि इसके अंदर वाइगर विटालिटी पढ़ने का यह है न अब उसको नॉर्मल करने के लिए यह सीड़ों को दालग है अब इक्जांपल में बताता हूं वाइगरा के बार में सुनाया आपने यह यह इसा ड्रग है यह सीधा क्या करता है आपके जो ब्लड वेसल से इनको चोड़ा करें उस वजे से क्या होता है कि आपका हार जादा पौं करेगा और ब्लड रश्ट है इससे आपका बीपी क्योंकि वो बीपी की या हार्ट की कोई दवाई ले रहा था या जोगी था अब वहां पर उसको कंट्रोल करना बहुत इंश्ट है अब यहां पर यह वाइगरा नहीं है इसके अंदर जो है जिंसिंग कूरियन जिंसिंग जो है यह आपके सर्कुलेशन वगरा पर वही काम क जिसे के ब्लड को खोलेगा तो वहीं पर उसको कंट्रोल करने के लिए भी जिंसिंग को नार रहा है इसका में इपॉड़न है कि यह आपका स्टॉप या स्लोड़ बीडिंग या कहीं पर बहुत ज्यादा बीडिंग अगरा और यह तो स्टॉप बीडिंग करने में हेल्ट क कर सकता है जैसे के पॉर इसांपल है नॉर्मली हम क्या करते हैं कि ज्यादा बीडिंग अगरा हो यह तो पास करके अभी दभाई आजी यह इस्टाइब की चीजे दे रही वहां पर आभी होंगे सीडो जैंसिंग के साथ में यह इसको दे सकते हैं ताकि कोई एक्स्टर्नल इसके अलावा जैसे कॉप में वाविटिंग में वगरा यह मिलता है बहुत सारी चीजे देखने के लिए मिलती है यह यह आपका रिलीव पें भी करेगा कोलेस्ट्रॉल एंजायना पें होगरा में भी इसको हेल्प करता है उसके साथ साथ में प्रोस्टेट कांसर के लिए प्रोस्टेट कांसर के लिए को बैंस सीडोजेंसिंग मां रिलाक्स ड्रे अशल्प ब्लड फ्लो अर जैसे नेपाल यह एक्षटी में यह जो पिनाइन जेंसिग है ना यह इंन जेंसिंग है जो नेपाल और यह बॉर्ट पे जारा कर्पिश्द्मानियन बॉट पे इसको प और सारा Pub Meds, Nex Meds वगरा जो है ना, ये जितने Medical Research Paper क्या कहता है, कि Korean Genzing एना बेट सेंप में मत कुछी है, यह आपके Sleep को थोड़ा Disturb करेगा, और इसके पिछे रिजान है, Sleep इसले Disturb होगा तो कि आपका Blood Circulation बास होगा, तो normally अगर आपको इसको लेना ही है, तो मेरा ऐसा Suggestion है कि इसको आप एक तोड़ा सा 4 गंटा पहले है, जैसे कि शान को 6-7 बजे, अगर आप 10-11 बजे सो रहे हैं, तो 6-7 बजे कि आज पास में इसको नास्टिक के साथ में ले सकते हैं, और दीन में भी ले सकते हो, सुबा नास्टिक है, तो ये twice a day recommended है, बच्चों को, और इसको तो मैं अभी इसको recommendation नहीं करूँ है, आगे अभी जो हमारे sessions होंगे, जैसे कि इसको खाया, अजमाया और खिलाया, अजमाया तो उसके ओपर ही, इसका maximally results हम देगे, बट इतना है, कि ये जितना भी दिया है, ये फ़ूद ही safe है हमारे लिए, और अभी सारे branches में अगरा में